One two three start. So hello friends and welcome to our channel. तो फ्रेंड्स आज हम करने जा रहे हैं trigonometry और ये trigonometry का हमारा दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने बात की थी trigonometry के फाउंडेशन, एप्लीकेशन और Trigonometric Ratios के बारे में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोकाटोआ कुछ नहीं, ये एक ऐसा फ्रेज है जिससे हम Trigonometric Ratios को आसानी से याद रख सकते हैं। दूसरा है हमारा Trigonometric Ratios for some specific angles, जिसमें एंगल होगा हमारा 0, 90, 45, 30 एंड 60। और ये ध्यान रखने में से आपको वैल्यू नहीं बताऊंगा, आपको इसके पीछे का कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा, पूरा बताऊंगा कि ये वैल्यूज़ आते कहाँ से, जिससे आपको ये याद करने में बहुत ईजी हो जाएगा और मैं बहुत ईजी में आपको याद भी करा दूंगा। हमारा दूसरा टॉपिक होगा, हमारा तीसरा और आखिरी टॉपिक होगा इस वीडियो का trigonometric identities. So friends let's start. So friends हम हमारे पहले टॉपिक पे आ जाते हैं। ये है सोकाटोआ। सोकाटोआ कुछ नहीं, आपको दिखा देता हूँ, आपका आसान से समझ में आ जाएगा। S for sine, O for opposite, H for hypotenuse, C for cos, A for adjacent and H for hypotenuse, T for tan, O for opposite और A for adjacent. तो सोकाटोआ, इसमें आपका सारे Trigonometric Ratios आ गए। कैसे? आप कल तो बोल रहे हैं कि सिर्फ साइन, कॉस और टेन ही है, बट उसके जो और तीन Trigonometric Ratios है, साइन का उल्टा है वो है कोसेक, कॉस का उल्टा हमारा सेक और टेन का उल्टा हमारा कॉट। मतलब ये सोकाटोआ आप याद रख लेंगे, मतलब आपको छः छः Trigonometric Ratios याद हो गए। सोकाटोआ से बहुत ईजी हो जाता है रिमेंबर करने में, याद ही नहीं करना पड़ता। मतलब सोकाटोआ तो कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आपको पूछ ले आप बिंदास कर पाएंगे, इसलिए ये मैंने ले लिया। ये हमारा पिछले वीडियो का एक रिवीजन बोल सकते हैं, और ऐसा रिवीजन कि जब कभी भी आप Trigonometric Ratios को भूल ही नहीं पाएंगे। SOHCAHTOA. So students let's go to the next topic which is the very important topic of this video. So students हमारा next topic trigonometric ratios for some specific angles, और उसमें हमारा पहला एंगल है, पहला एंगल है first theta is equals to 30 degree, और इसमें 60 डिग्री भी आ ही जाएगा, मतलब हमारे दो एंगल्स कवर हो जाएंगे। तो हमारा पहले हम लेते हैं theta is equals to 30 degree and theta is equals to 60 degree, और इसके रिलेटेड जितने भी sine, cos, tan, cosec, sec, cot की वैल्यूज़ है वो हम देख लेते हैं। इसके पहले हम देख लेते हैं कि ये वैल्यूज़ आती कैसे है, कॉन्सेप्ट क्या है इनके पीछे का। अगर आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लेंगे तो इसको याद रखने में भी ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी, और मैं थोड़ा इजी वे में भी दिखा रहा हूँ, तो आप ध्यान से देखिए। उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले एक ट्राइंगल ड्रॉ कर लेते हैं। ये है हमारा इक्विलेटरल ट्राइंगल।
Equilateral triangle A B C. अब इक्विलेटरल ट्राइंगल मतलब जिसकी सारी साइड्स इक्वल हो और जिसकी सारे angles इक्वल हो। तो इसकी सारी साइड्स तो इक्वल है और सारे angles इक्वल है। एंगल क्या होंगे हमारा 60 डिग्री। तो सारे ये जो angles हमारे बनेंगे वो हमारे बनेंगे 60 डिग्री। ठीक है, अब, अब क्या करेंगे कि एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे from the point A to the side B C और इस, इस पॉइंट को हम नाम दे देंगे डी। अब मैं चाहता हूं कि आप ये जो ट्राइंगल बन रहा है इस ट्राइंगल पे स्पेसिफिक हम ध्यान दें, और सब, अ, साइड्स भी तो सब इक्वल ही है, हमने मान लिया है कि सब angles, अ, इक्वल ट्राइंगल में सब angles भी इक्वल होते हैं तो सब साइड्स भी इक्वल होते हैं। तो हम मान लेते हैं कि जो साइड्स है उसकी जो लेंथ है वो है two A, two A, two A and two. तो ये वाला जो स्पेसिफिक ट्राइंगल है मैं उसको फिर से यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। सो फ्रेंड्स, हम पहले यहाँ देख लेते हैं कि ए डी जो है इस ट्राइंगल में वो है एक बाइसेक्टर। बाइसेक्टर का मीनिंग क्या होगा कि जो एंगल भी बाइसेक्ट करेगा और ये जो साइड बी सी उसको भी हाफ में बाइसेक्ट कर लेगा। हमने माना था कि ये जो ए बी, ए सी और बी सी ये साइड की लेंथ क्या है टू है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो सारी साइड की लेंथ क्या होगी बराबर होगी। तो A B C to है। अब बी डी क्या होगा कि बी डी होगा हमारा हाफ ऑफ बी सी, क्योंकि बाइसेक्ट करता है, half of into two A which is equals to A. तो मैंने यहाँ पे लिखा ही है। तो हमारा ये वाला है टू ए, बी डी है हमारा ए, ए डी हमको पता नहीं। अब क्या करेंगे 90 डिग्री, मतलब 90 डिग्री वाला राइट एंगल ट्राइंगल हो, मतलब कौन अप्लाई हो जाएगा पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे तो क्या होगा हमारा hypotenuse square A B square is equals to B D square plus A D square. तो ए डी स्क्वायर क्या होगा हमारा, ए डी स्क्वायर होगा हमारा A B square minus B D square. अब ए बी स्क्वायर क्या है टू ए है, और टू ए का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर। अब टू ए का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर मतलब four, A square minus A square, ये होगा हमारा थ्री ए स्क्वायर। तो ए डी स्क्वायर मैं यहाँ लिख लेता हूँ मैं, therefore A D square is equals to three A square. तो ए डी क्या होगा, बाजू में अंडर रूट चला जाएगा, मतलब under root three A is equals to root three A square, root three upon, और ए स्क्वायर का रूट क्या हो जाएगा ए हो जाएगा, मतलब रूट थ्री ए। हमारे अब हमको इस ट्राइंगल का right angle triangle A B D का तीनों साइड पता है। अब तीनों साइड पता हो तो हम क्या कर सकते हैं, इससे आसानी से हमारे छः छः Trigonometric Ratios फाइंड कर सकते हैं। तो वह फटाफट फाइंड करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम पहले एंगल ए को कंसिडर करके सारे Trigonometric Ratios देख ले, देख लेते हैं। एंगल ए क्या है हमारा 30 डिग्रीज, और एंगल ए का ऑपोजिट वाला साइड क्या होगा हमारा बी डी, ये होगा हमारा ऑपोजिट। एंगल ए का बाजू के वाली साइड होगा, ये होगा हमारा एडजेसेंट, ये होगा हमारा हाइपोटेनस। ठीक है, तो अब हम सोकाटोआ हमको याद ही है, तो साइन ऑफ ए which is sine of thirty degree, क्योंकि ए की डिग्री क्या है thirty degree. Sine of thirty degree क्या होगा हमारा, सो S O H, sine is opposite upon hypotenuse, तो अपोजिट हमारा बी डी और हाइपोटेनस है हमारा ए बी। अब हाइपोटेनस की लेंथ है टू ए, बी डी है ए और ए डी है रूट थ्री ए, हमने अभी फाइंड किया। तो B D upon A B मतलब बी डी हमारा अपोजिट मतलब ए, ए बी हमारा टू ए मतलब ए ए कैंसिल हो जाएगा one upon two, sine thirty is one upon two. अब साइन थर्टी है तो उसके साथ ही कौन हमको मिल जाएगा कॉसेक ए और कॉसेक थर्टी डिग्री, क्या होगा ये साइन का उल्टा मतलब टू। कैसे फाइंड हो गया, साइन हो गया तो कॉसेक हो ही जाएगा, ठीक है। ये हमारा दो होगा भाई, थर्ड, थर्ड करेंगे कॉस ए या कॉस थर्टी डिग्री। अब कॉस थर्टी डिग्री क्या होगा, को का सो का एस सी ए एच, तो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो हमारा एडजेसेंट है ए डी, हाइपोटेनस है ए बी, ए डी की लेंथ है रूट थ्री ए, ए बी है टू ए, तो हमारा ए कैंसिल होके रूट थ्री अपॉन टू, तो हमारा कॉस थर्टी हो गया। कॉस थर्टी हो गया तो उससे सेक ए या सेक थर्टी फाइव मिल जाएगा, थर्टी डिग्री क्या हो जाएगा इसका उल्टा मतलब टू अपॉन रूट थ्री। चार तो वही गया, हमारा लास्ट बचा है कौन, टेन। अब टेन, टेन ए और टेन थर्टी डिग्री, सो का टो आ, टो आ T O A opposite upon adjacent, opposite हमारा है बी डी, एडजेसेंट हमारा ए डी, तो हमारा होगा A upon root three A, A cancel फिर से वन अपॉन रूट थ्री। अब टेन थर्टी हो गया तो उससे क्या मिल जाएगा हमारे को कॉट थर्टी which equals इसका उल्टा हो जाएगा रूट थ्री। तो कॉन्सेप्चुअली हमने देख लिया सारे एंगल ए को रेफरेंस में लेके हमको sine thirty, cosec thirty, cos thirty, sec thirty, tan thirty और कॉस कॉट थर्टी मिल गया है। One upon two, two root three upon two, two upon root three, one upon root three and root three. पर हमको याद कितने रखने हैं, सिर्फ साइन, कॉस और टेन, बस ये तीन याद रखेंगे, बाकी सब तो उसके उल्टे ही हो जाएंगे। तब हम बात करते हैं angle theta is equal thirty, मतलब हमारे अब रेफरेंस एंगल जो होगा वो होगा बी। तो बी रेफरेंस एंगल के हिसाब से हमारा चेंजेस आएंगे। क्या चेंजेस आएंगे, हाइपोटेनस की जगह तो हाइपोटेनस ही रहेगा, एंगल 90 डिग्री के सामने वाला जो एंगल है वो हाइपोटेनस ही रहेगा। अब बी का ऑपोजिट एंगल ये हो जाएगा और बी का एडजेसेंट साइड ये हो जाएगा, बी का ऑपोजिट साइड ए डी हो जाएगा और बी का एडजेसेंट साइड बी डी हो जाएगा। 60 डिग्री के रिलेटेड तीनों तीन Trigonometric Ratios फाइंड कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स पहले हम फाइंड कर लेते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं sine B which is sine 60 degree, so का टोआ, तो opposite upon as hypotenuse, opposite हमारा ए डी, हाइपोटेनस है हमारा बी ए। ये हमारा ए डी की जो लेंथ है वो है रूट थ्री ए, B A की जो लेंथ है वो टू है, A cancel root three upon two. ठीक है, साइन मिल गया तो कोसेक बी मिल ही जाएगा, कोसेक बी और कोसेक सिक्सटी डिग्री इसका उल्टा हो जाएगा, मतलब टू अपॉन रूट थ्री। अब हम फाइंड करेंगे cos B, cos sixty degree which is adjacent upon hypotenuse, adjacent है हमारा बी डी, हाइपोटेनस है हमारा बी ए, एडजेसेंट है ए, बी ए हमारा two A, A cancel one upon two. इससे हमको मिल जाएगा सेक बी और सेक सिक्सटी डिग्री, वो क्या होगा इसका उल्टा मतलब टू। लास्ट में हमारा टेन बी और टेन सिक्सटी डिग्री, टोआ, टोआ मतलब ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ऑपोजिट हमारा है ए डी, एडजेसेंट है हमारा बी डी, ए डी क्या है हमारा रूट थ्री है, बी डी क्या है हमारा A, A cancel root three, tan sixty is root three, और उसके रिलेटेड हमको मिलेगा कॉट बी और cot sixty degree, cot sixty degree इसका उल्टा आ जाएगा वन अपॉन रूट थ्री। तो फटाफट हमने सिक्स Trigonometric Ratios फाइंड कर लिया। तो हमारा ये एंगल थर्टी का कंप्लीट हुआ, एंगल सिक्सटी का कंप्लीट होगा। अब हम बारीक बात करते हैं angle theta is equals to forty five degree. Start. So दोस्तों अब हम बात करते हैं theta is equals to forty five degree के लिए। अब एक ट्राइंगल ड्रॉ करता हूँ जिसमें हमारा triangle, right angle triangle A B C और ए जो है हमारा है वो है फोर्टी फाइव डिग्री। अब बी है नाइन्टी और sum of all interior angles of a triangle, उसका सम क्या होता है वन एटी डिग्री। मतलब क्या होगा इसका मीनिंग कि angle A plus angle B plus angle C is equals to one eighty degree. Angle A हमारा फोर्टी फाइव, एंगल बी है हमारा नाइन्टी, एंगल सी हमको पता नहीं, हम फाइंड कर लेते हैं। क्या हो जाएगा angle C is equals to one eighty minus forty five minus ninety degree और ये हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव डिग्री। वो वन थर्टी फाइव होगा, मतलब one eighty degree minus one thirty five is forty five degree. मतलब हमारा एंगल सी भी जो है वो है फोर्टी फाइव डिग्री। अब इससे हमको एक चीज़ आसान होगी, क्या आसान होगी हम देख लेते हैं कि angle A which is equals to angle C which is equals to 45 degree. O angle A angle C same 45 degree, तो इसके रिलेटेड जो इनकी ऑपोजिट, ये एंगल के रिलेटेड ऑपोजिट साइड जो होंगी वो भी क्या हो जाएगी इक्वल। एंगल ए के ऑपोजिट कौन है, साइड बी सी है, एंगल सी के ऑपोजिट साइड कौन, साइड कौन है, ए बी है, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। मैं मान लेता हूँ कि ये दोनों की लेंथ क्या है ए, ए बी की हमारी है ए और बी सी की हमारी है ए। हाइपोटेनस फाइंड करना है, राइट एंगल ट्रायंगल फिर से कौन अप्लाई हो जाएगा, Pythagoras theorem, A B square plus B C square is equals to A C square, A square plus A square is equals to A C square, two A square is equals to A C square. तो ए सी क्या हो जाएगा हमारा under root of two A square is equals to under root of two A.
ठीक है, तो हमारा ये वाला लेंथ क्या हो जाएगा, रूट टू ए। हमको तीनों तीन साइड की लेंथ पता चल गई, तो अब six trigonometric ratios when theta is equal forty five degree find करने के लिए कोई मुश्किल होगी नहीं, फटाफट से फाइंड कर लेते हैं। ठीक है, हमारा पहला कौन फाइंड करेंगे, साइन ए या साइन 45 डिग्री। अब रेफरेंस एंगल है ए लिया सी लिया कोई फर्क पड़ता नहीं। अगर मैं रेफरेंस एंगल ए लूँ तो ये हमारा हो जाएगा ऑपोजिट साइड हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा एडजेसेंट साइड टू ए, और ये हो जाएगा हमारे हाइपोटेनस। हाइपोटेनस तो चेंज होगा ही नहीं। ठीक है, sine 45 opposite upon adjacent, hypotenuse तो अपोजिट है हमारा बी सी, हाइपोटेनस है हमारा ए सी। बी सी क्या है हमारा ए, हाइपोटेनस क्या है रूट टू ए, के A cancel one upon root two. अब साइन पता चल गया तो उससे क्या पता चल जाएगा हमको, कॉसेक ए या कॉसेक 45 डिग्री, वो हो जाएगा हमारा रूट टू। दूसरा कॉस ए फाइंड कर लेते हैं, जिसे equals to cos 45 degree क्या होगा, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, एडजेसेंट है हमारा ए बी, हाइपोटेनस है हमारा ए सी, तो ये हो जाएगा हमारा A upon root two A, A cancel one upon root two. मतलब साइन और cos for degree 45 degree is same, one upon root two and one upon root two. So हम इससे क्या फाइंड कर लेंगे, सेक ए या सेक 45 डिग्री, वो भी क्या हो जाएगा हमारा रूट टू। थर्ड और लास्ट हमारा कौन बचा, टेन, टेन ए या टेन फोर्टी फाइव, टोआ ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ऑपोजिट हमारा बी सी, एडजेसेंट है हमारा A B, which is equals to A upon A, A cancel one. अब टेन वन आ गया, उससे हम कॉट फाइंड कर लेंगे, cot 45 degree which is equals to cot A which is equals to one, क्योंकि वन बाई वन होगा ये तो उल्टा उल्टा भी वन ही हो जाएगा। और six trigonometric ratios with reference to 45 degree भी हमने फाइंड कर लिया। ठीक है, अब हमारे लास्ट में बात कर लेते हैं for theta is equal to zero and theta is equal to 90 degree. So friends, अब हम बात करने वाले हैं थीटा जब वो ज़ीरो होगा और 90 डिग्री होगा। पहले ज़ीरो डिग्री के बारे में बात करते हैं। ज़ीरो डिग्री का मतलब क्या होगा, थीटा को हमको जो एग्जांपल से देखते हैं कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है, ए बी सी, ये हमारा थीटा होगा, ये हमारा 90 डिग्री, एक राइट एंगल ट्राइंगल है। अब हमको करना क्या है कि इस थीटा को है ना ज़ीरो बनाना है। अब कैसे होगा ये, हम समझ लो कि कोई भी थीटा है मतलब, तो अब इससे कम एंगल होगा तो ये ट्राइंगल थोड़ा कम एंगल करते हैं तो ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा, थीटा थोड़ा कम हो गया, ये ये थीटा और ये थीटा में थोड़ा डिफरेंस है, और आगे जाते हैं और थीटा कम करने की कोशिश करते हैं, तो थीटा और कम हो गया। अब ऐसे करते जाएंगे करते जाएंगे तो आखिर में क्या होगा, आखिर में क्या होगा कि ये जो ए सी है ना, ये बी पॉइंट था, ये सी भी है ना यहीं पे आ जाएगा, और सी और बी, बी के बीच में डिस्टेंस ना के बराबर होगा, और ये थीटा क्या होगा हमारा, theta is equals to zero degree. तो आप समझने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे ये समझ लो ये थर्टी, ये, ये फिफ्टीन हुआ, ये टेन हुआ, धीमे धीमे करके ये फाइव हो गया, तो ये ए सी जो है पूरा ए बी पे आ गया। तो इसका रिजल्ट क्या निकला कि therefore when theta is equals to zero degree A B is equals to A C and जो हमारा बी सी है, ये बी सी देखो ये पहले इतना बड़ा था, फिर छोटा हुआ छोटा हुआ, फिर तो है ही नहीं, तो बी सी क्या होगा हमारा ज़ीरो हो गया, ज़ीरो यूनिट हो गया। तो इससे हमारा देयरफॉर क्या साइन क्या हो गया, sine theta which is equals to sine zero degree opposite upon hypotenuse, opposite हमारा बी सी, और बी सी क्या है, जब थीटा ज़ीरो तब ज़ीरो है, नीचे हमारा हाइपोटेनस है ए सी, ज़ीरो हो जाएगा। और हमारा कॉस क्या होगा, cos theta is equals to cos zero, वो क्या होगा कि हमारा होगा एडजेसेंट, एडजेसेंट हमारा A B, A B upon हमारा हाइपोटेनस ए सी। अब ए बी और ए सी तो इक्वल है, मतलब A B upon A C को A B upon A B लिख सकता हूँ, और ये कट हो जाएगा, इज इक्वल्स टू वन आ जाएगा। मतलब sine zero is zero and cos zero is zero degree is one. अब टेन क्या होगा, tan is opposite upon hypotenuse. Tan क्या होगा, टेन भी देख ही लेते हैं, टेन थीटा वो होगा हमारा ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, ऑपोजिट हमारा बी सी और हमारा adjacent, sorry opposite upon adjacent, opposite हमारा बी सी और एडजेसेंट हमारा ए बी, तो बी सी हमारा ज़ीरो अपॉन ए बी, मतलब ये भी हमारा ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो tan is zero, tan theta और tan zero degree is zero, sorry ये tan zero degree is zero degree. तो sin cos tan आ गया, मतलब इसके सारे उल्टे, कॉट, कॉट क्या होगा, मतलब इसका उल्टा रेशियो मतलब नॉट डिफाइन हो जाएगा, मतलब हमारा सेक जो होगा वन हो जाएगा, और साइन का उल्टा कॉसेक वो भी नॉट डिफाइन हो जाएगा, क्योंकि ज़ीरो अपॉन वन है और one upon zero not define होता है। अब हम नाइन्टी डिग्री के बारे में बात करते हैं ना। अब थीटा नाइन्टी डिग्री के बारे में वही एग्जाम्पल ले लेते हैं पहले, ए बी सी, ये हमारा थीटा है। अब क्या करना है कि थीटा को नाइन्टी की तरफ ले जाना, मतलब अब थोड़ा थीटा और बढ़ाता हूँ तो क्या हो जाएगा, देखो theta A B C, theta और बढ़ गया, मुझे और थीटा बढ़ाना है तो और बढ़ाऊंगा मैं, देखो आप धीरे धीरे मैं थीटा को 90 की तरफ ले जा रहा हूँ, तो अब 90 की तरफ क्या हो जाएगा, देखो ट्रांसफॉर्म हो गया, 90 की तरफ क्या हो जाएगा, जब थीटा 90 हो जाएगा तब ऐसा हो जाएगा, ये हमारा बी, यहाँ पे हमारा ए जाएगा, यहाँ पे हमारा सी आ जाएगा, और हमारा थीटा और मतलब ये जो ए बी है वो धीमे धीमे आके ए सी में मर्ज हो गया। तो इसका भी रिजल्ट क्या निकला कि A B is equals to B C, A C is equals to B C. इसका रिजल्ट क्या निकला कि जब हमारे ए सी साइड वो धीमे धीमे ये यहाँ आके बी सी साइड से मर्ज हो गया, मतलब A C is equals to B C. And हमारा जो ए बी है वो छोटा होके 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 जब थीटा 90 डिग्री हो जाता है तब हमारा ए बी क्या हो जाता है, ज़ीरो हो जाता है। देयरफॉर अब इससे हमारा साइन 90 डिग्री क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हमारा है बी सी और हमारा हाइपोटेनस है ए सी। अब यहाँ पे बी सी और ए सी बराबर है, मतलब बी सी अपॉन बी सी लिख सकता हूँ मैं, which is equals to one. हमारा कॉस 90 डिग्री क्या हो जाएगा, एडजेसेंट हमारा ए बी अपॉन ए सी, और हमारा ए बी क्या है zero, zero upon A C which is equals to zero. और हमारा टेन क्या हो जाएगा, tan 90 degree, opposite, opposite हमारा बी सी, एडजेसेंट है हमारा ए बी। अब बी सी अपोजिट जो है वो है हमारा बी सी का बी सी है, ए बी क्या है हमारा ज़ीरो, तो ये नॉट डिफाइन हो जाएगा, नॉट डिफाइन हो जाएगा क्योंकि अपॉन ज़ीरो आ गया मतलब नॉट डिफाइन हो गया। जो हमारा sin cos tan आ गया तो इसका उल्टा हमारा कॉसेक सेक और कॉट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारे trigonometric ratios for some specific angles पता चल के होंगे, और आपको पता ही है कि इसका एक टेबल भी है दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में, तो आप वो भी रिफ़र कर सकते हैं। तो उम्मीद है, तो अभी पहले रिवाइज़ कर लेते हैं हमारा साइन 30 और कॉस 30, दो मेन आपको याद रखना है, साइन और कॉस। साइन और कॉस का याद रखने का इजी तरीका क्या है कि साइन में क्या होगा, 0 और 90 छोड़ दो तो 30 60 और 30 45 और 60 डिग्री। तो स्मॉल, स्मॉल मीडियम लार्ज से वैल्यूज़ से याद रखो, क्योंकि साइन और कॉस में वैल्यूज़ एक ही जैसी है। बस यहाँ पहले साइन में क्या है, लार्ज स्मॉल मीडियम लार्ज हो रहा है, और हमारा कॉस में क्या हो रहा है, लार्ज मीडियम स्मॉल हो रहा है। कैसे आपको दिखा देता हूँ। हमारी जो लार्जेस्ट वैल्यू है साइन और कॉस की टेबल में बात करूँ तो वो है रूट थ्री अपॉन टू, जो हमारी मीडियम वैल्यू है वो है वन अपॉन रूट टू, और हमारी जो स्मॉल वैल्यू है वो है वन अपॉन टू। समझ में आ रहा है आपको? लार्जेस्ट वैल्यू हमारा root three upon two, medium value upon one upon root two, और हमारा स्मॉल वैल्यू जो है वो है वन अपॉन टू।
तो साइन का ज़ीरो और नाइन्टी छोड़ दो तो साइन में चलता है पहले स्मॉल फिर मीडियम फिर लार्ज। कॉस में पहले लार्ज मीडियम और स्मॉल। लार्ज मतलब cos thirty is root three upon two, cos six forty five is one upon root two and cos sixty degree is one upon two. Sine thirty is one upon two, sine forty five is one upon root two and sine sixty is root three upon two. तो उम्मीद है कि आपको ऐसे भी क्लियर हो जाएगा। साइन और कॉस याद रखेंगे, टेन कॉट कॉसेक आप सब बना ही सकते हैं, क्योंकि टेन जो होता है वो साइन अपॉन अपॉन कॉस होता है, sine theta upon cos theta होता है टेन थीटा। सो स्टूडेंट्स हमारा लास्ट टॉपिक में आ जाता है वो है Trigonometric Identities. स्टूडेंट्स हमारा लास्ट टॉपिक है वो है Trigonometric Identities. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे आ, जो शो डेट प्रॉब्लम या प्रूव डेट प्रॉब्लम सॉल्व करने में ये Identities बहुत यूजफुल होती है। तो और ये बहुत फाउंडेशन, ये trigonometry का फाउंडेशन है, उसमें ये Identities बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है, क्योंकि इससे आगे जो हमारा हायर और trigonometry होगा उसमें भी ये Identities बहुत काम लगेगी। तो फटाफट देख लेते हैं इस Identities को। तीन Identities है, तो पहले इस Identities को समझने के लिए एक ट्राइंगल ले लेते हैं, हमारा राइट एंगल ट्राइंगल ले लेते हैं एक ए बी सी। अब राइट एंगल ट्राइंगल में हमारा क्या लगता है, हमारा पाइथागोरस थ्योरम लगता है। तो इस पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करें तो क्या मिलेगा हमको, A B square plus B C square equals to A C square. ये हमारा पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई हो गया। अब देयरफॉर अब मैं क्या करता हूँ कि ये सारे जो ये जो इक्वेशन है उसको मैं ए सी से डिवाइड कर रहा हूँ। किससे, ए सी स्क्वायर से मैं डिवाइड कर रहा हूँ। देखो क्या होगा, A B square plus B C square अब is equal to A C square, और डिवाइड कर रहा हूँ मैं दोनों साइड ए सी स्क्वायर से। तो यहाँ पे कट हो गया, क्या हो गया, वन हो गया, और ये होगा हमारा A B square upon A C square plus B C square upon A C square is equals to one. अब इसको मैं ऐसे लिखता लिख सकता हूँ कि A B upon A C the whole square plus B C upon A C the whole square is equals to one. ठीक है, हमारा ए बी जो है ये रहा, यहाँ पे थीटा मान लेते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा एडजेसेंट अपोजिट और ये हमारा हो जाएगा हाइपोटेनस, हाइपोटेनस। ठीक है, ए बी अपॉन ए सी मतलब एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस कौन है, कॉस, तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर plus B C upon A C मतलब अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस कौन है हमारा, sine theta, sine square theta is equals to one. तो हमारी पहली आइडेंटिटी आ गई cos square theta plus sine square theta is equals to one, या बोल सकते हैं sine square theta plus cos square theta is equals to one. तो हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का पहला आइडेंटिटी हमने प्रूव कर दिया, और ये याद रखना भी बहुत ईजी है, इसमें कोई मुश्किल बात नहीं है।
नेक्स्ट दो Identities देख ही लेते हैं साथ साथ में। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि तीनों तीन ये जो इक्वेशन है इसको मैं अब ए बी स्क्वायर से डिवाइड करूँगा। तो देखो क्या होता है कि A B square plus B C square divided by whole A B square is equal to A C square upon A B square. Individually divide कर लेते हैं तो A B square upon A B square ये हमारा कैंसिल होकर वन हो गया, plus B C square upon A B square is equals to A C square upon A B square. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं one plus B C upon A B the whole square is equal to A C upon A B the whole square. Therefore one plus, अब बी सी क्या है हमारा ऑपोजिट है और ए बी क्या है एडजेसेंट ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट मतलब टेन स्क्वायर थीटा, टोआ ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। और हमारा ये क्या है ए सी, ए सी मतलब हमारा हो गया hypotenuse upon A B adjacent, hypotenuse upon adjacent मतलब कॉस का उल्टा, कॉस है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो कॉस का उल्टा कौन है सेक्स, मतलब ये हो जाएगा हमारा सेक्स स्क्वायर थीटा। तो हमारे हो गई दूसरी identity, one plus tan square theta is equal to sec square theta. पहली आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta is equal to one, दूसरी आइडेंटिटी है one plus tan square theta is equal to sec square theta. अब वैसे ही तीसरी आइडेंटिटी भी प्रूव करना बहुत ईजी, वो भी देख ही लेते हैं। पहले हमने इक्वेशन को ए सी से डिवाइड किया, दो इक्वेशन को ए सी स्क्वायर से, फिर हमने ए बी स्क्वायर से डिवाइड किया, बचा कौन बी सी स्क्वायर, मतलब ये इक्वेशन को हम अब दोनों साइड से बी सी स्क्वायर से डिवाइड करके देख लेते हैं क्या होता है। ठीक है, तो हमारा हो जाएगा A B square upon B C square, B C square upon B C square, ये होगा कट करके one, A C square upon B C square. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं A B upon B C the whole square plus one is equals to A C upon B C the whole square. ठीक है, अब A B upon B C, A B क्या है एडजेसेंट अपॉन बी सी मतलब ऑपोजिट, एडजेसेंट अपॉन ऑपोजिट मतलब टेन का उल्टा, मतलब ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा। टोआ तो tan, tan is opposite upon adjacent, तो एडजेसेंट अपॉन ऑपोजिट कौन हो जाएगा टेन का उल्टा कॉट हो जाएगा, plus one is equals to A C मतलब हाइपोटेनस और बी सी ऑपोजिट मतलब ये साइन का उल्टा हो गया, साइन का उल्टा कौन है कोसेक, कोसेक स्क्वायर थीटा। तो हमारी ये तीसरी आइडेंटिटी आई गई कि cot square theta plus one is equal to cosec square theta. तो sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये पहली identity, one plus tan square theta is equal to sec square theta, ये दूसरी आइडेंटिटी, और cot square theta plus one is equal to cosec square theta हमारी तीसरी आइडेंटिटी।
अब हमने हमारे एक कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वाला एक टॉपिक बच गया है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़े बहुत शो डेट और प्रूव डेट वाले क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। इजी वे में आपको बताऊंगा, कॉन्सेप्चुअली अभी आपको क्लियर कराऊंगा, जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आपको सॉल्व करने में बहुत ईजी होगा और हेल्प होगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन बटन भी दबाएगा। Thank you very much.